दोस्तों, आज की जो वीडियो है ये हमारे चैनल के व्यूवर्स के लिए स्पेशल रिक्वेस्ट पर बनाई है। तो हमारे चैनल के जो व्यूअर्स हैं उन्होंने जो रिक्वेस्ट करी है, उनका जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और वो क्वेश्चन हर उस स्टूडेंट के दिमाग में भी जरूर होगा जो स्टूडेंट अकाउंट्स का कंप्लीट कोर्स सीखना चाहता है, टैली सॉफ्टवेयर सीखना चाहता है, विजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर को सीखना चाहता है। तो अगर बात करें उनके ऑल ओवर क्वेश्चन की तो दो क्वेश्चन आते हैं। पहला क्वेश्चन उनका ये निकल के आता है कि सर मुझे टैली का कंप्लीट कोर्स सीखना है, अकाउंट्स का कंप्लीट कोर्स सीखना है, लेकिन मैं कॉमर्स का स्टूडेंट नहीं हूँ, तो मुझे जीरो लेवल से टैली सॉफ्टवेयर सीखने की शुरुआत किस तरीके से करनी चाहिए जिससे कि मुझे आसानी से जॉब मिल जाए और जब मैं एज ए अकाउंटेंट के रूप में वर्क करूं तो मुझे कोई ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करने को ना पड़े। और उनका जो सेकंड क्वेश्चन ये निकल के आ रहा है भी हमें टैली सॉफ्टवेयर के साथ साथ और कौन से अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर साथ में सीखने चाहिए जिससे कि हमारे जॉब के चांस और ज़्यादा बढ़ जाए। तो दोस्तों, अगर आप भी टैली ऑपरेटर के साथ साथ अकाउंट्स के एक्सपर्ट बनना चाहते हो तो आप इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट देख लेना, जिससे कि आपके 90% आपके माइंड में जो क्वेश्चन है वो सारे क्लियर हो जाएंगे। तो, तो दोस्तों, फिर भी अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट जरूर कर सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे आपके क्वेश्चन का रिप्लाई देने की। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और SMART Accounting RSNR के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे हमेशा की तरह छोटी सी रिक्वेस्ट, वीडियो अगर आपको पसंद आए, नॉलेजेबल लगे तो लाइक जरूर कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना। और दोस्तों, आप हमें इंस्टाग्राम पर भी जरूर फॉलो करें। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको मैं बिल्कुल सिंपल तरीके से बताऊंगा भी आपने जिस इंस्टीट्यूट पे टैली कोर्स करने के लिए या फिर अकाउंट्स का कंप्लीट कोर्स सीखने के लिए एडमिशन लिया है, यानी कि आपने जिस बात का पैसा दिया है वो आपको सिखाया जा रहा है या फिर आपको किसी अलग रास्ते से लेके जा रहा है। दोस्तों, इस वीडियो में मैं किसी इंस्टीट्यूट वाले का नाम नहीं ले रहा, किसी इंस्टीट्यूट की कोई बुराई नहीं कर रहा, किसी इंस्टीट्यूट का कोई विरोध नहीं कर रहा, लेकिन मैं आपके सामने मेरा अकाउंटिंग फील्ड का जो 18 सालों का जो एक्सपीरियंस है वो आपके साथ शेयर कर रहा हूं मैं। तो दोस्तों, मैं ये नहीं चाहता भी जो धोखा मेरे साथ आज से 18 साल पहले हुआ था वो धोखा आज आपके साथ हो, क्योंकि मैं आज आपको कुछ ऐसे सेंटर वालों की सच्चाई भी आपको बताऊंगा भी जो स्टूडेंट्स के नाम पे, टैली के नाम से या फिर अकाउंटिंग के कंप्लीट कोर्स के नाम से पैसा लेते हैं, लेकिन सिखाते उनको कुछ और ही है। तो इस वीडियो को अगर कोई सेंटर वाला, कोई इंस्टीट्यूट वाला भाई इस वीडियो को देख रहा है जो गलत तरीके से स्टूडेंट्स के साथ पैसा लेता है, उनको गलत गाइड करता है, तो वो इस वीडियो को डिसलाइक जरूर करेगा। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप लाइक करो, डिसलाइक करो, शेयर करो चाहे ना करो, लाइक करो चाहे ना करो, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मैं इस वीडियो में सारी 100% आपको सच्चाई ही बताने वाला हूँ। अगर आपको मेरी बातों में कुछ सच्चाई लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर देना। अगर मेरी वीडियो के अंदर आपको जरा से भी कोई गलत बातें लगे तो आप इस वीडियो को निश्चित रूप से डिसलाइक भी कर देना।
तो दोस्तों आपको मैं इस वीडियो में कुछ ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स आपको बताऊंगा जिससे कि आपको ये बात का पता चल जाएगा भी जिस बात के लिए आपने पैसा दिया है उस पैसे का आपका सदुपयोग हो रहा है या फिर आप किसी अलग रास्ते से जा रहे हो। तो दोस्तों वैसे तो क्या होता है, हर इंस्टीट्यूट वाले का पढ़ाने का तरीका अलग-अलग होता है, कुछ अलग टाइप से रूल फॉलो करते हैं, कुछ अलग स्टेप फॉलो करते हैं, लेकिन सही क्या है वो आपको मैं बताऊंगा। तो दोस्तों अगर मान लीजिए आज आपका पहला दिन है, लेकिन आपको कंप्यूटर के बारे में कुछ भी नॉलेज नहीं है, आप बिल्कुल फ्रेशर हो, बिल्कुल जीरो हो, तो बहुत सारे इंस्टीट्यूट वाले आपको ये बात बोलेंगे जाते ही भी आपको तो कंप्यूटर का नॉलेज नहीं है, तो आपको टेली सॉफ्टवेयर सीखने से पहले या फिर अकाउंट्स का कोर्स सीखने से पहले आपको कंप्यूटर का बेसिक सीखना पड़ेगा। एक बात तो ये। सेकंड बात ये आ जाएगी भी आपने मान लीजिए टेली कोर्स के लिए एडमिशन लिया है, अकाउंट्स के लिए एडमिशन लिया है, और आपको पहले दिन ही आपको कोई किताब दे दी जाएगी या आपको कोई नोट्स दे दिए जाएंगे, तो वो आपको ये बात बोलेंगे भी आप इस नोट्स में से देख के अपनी नोटबुक में ये नोट्स है जो आप अपना बुक्स में उतार लो। थर्ड पोजीशन है वो रहती है भी आपने पहले दिन ही एडमिशन लिया और आपको पहले दिन से ही टेली सिखाना शुरू कर दिया, यानी कि आपको जीरो नॉलेज है, कुछ भी नॉलेज नहीं है अकाउंट्स के बारे में, आपको बेसिक कंप्यूटर का नॉलेज है नहीं है, ये अकाउंट के कोर्स के साथ कोई मैटर ही नहीं करता। पहली बात तो ये, अगर आपने पहले दिन पे ही जाते आपको टेली सिखाना शुरू कर दिया, यानी कि आपको एक बुक्स दे दी और नोट्स दे दिया और आपको टेली पे शुरुआत करा दी, तो अगर आपके साथ ये तीन स्टेप फॉलो हो रहे हैं तो इसका मतलब आप अपना पैसा और अपना टाइम है जो वेस्ट कर रहे हो। तो दोस्तों शुरुआत के दिनों में तो क्या होता है, जो स्टूडेंट एडमिशन लेता है उसको पता ही नहीं चलता भी मैं सीखने क्या गया हूँ और मुझे सिखाया क्या जा रहा है, लेकिन उसका पता उसको धीरे धीरे आने वाले दिनों में पता लग जाता है जब उसे कोई एक्सपर्ट अकाउंट का एक्सपर्ट बंदा उसको मिलता है या फिर उसको अच्छी गाइडेंस देने वाला बंदा कोई मिल जाता है, तब जाके उसको यूं पता चलता है भी जिस चीज़ के लिए मैंने पैसा दिया था वो एक्चुअल में मैं सीख ही नहीं रहा, मुझे कुछ अलग ही सिखाया जा रहा है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं भी अगर आपको किसी अच्छे इंस्टीट्यूट में आपने एडमिशन लिया है तो उसकी आप पहचान किस तरीके से करोगे। तो दोस्तों एक बात आपको मैं क्लियर कर दूं, जब भी आप किसी भी इंस्टीट्यूट में टेली कोर्स के लिए या बिजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर या कोई भी अकाउंटिंग आप सॉफ्टवेयर सीख रहे हो या आप अकाउंट्स का कंप्लीट कोर्स सीख रहे हो, तो सबसे पहले आप इस बात को ज़रूर वेरीफाई करें भी जिस इंस्टीट्यूट पे आपने एडमिशन लिया है वहाँ की जो फैकल्टी है, वहाँ के जो स्टाफ है, जो टीचर आपको गाइड करेंगे भी उनको खुद को अकाउंट्स का कितना नॉलेज है। दोस्तों अगर वो परफेक्ट अकाउंटेंट है तो बिल्कुल आपको 100% वो रियलिटी अकाउंटिंग ही सिखाएंगे, यानी कि आपने जो पैसा दिया वो बिल्कुल सही जगह पैसा दिया है, आप बिल्कुल सही इंस्टीट्यूट पे जाके आपने एडमिशन लिया है।
तो दोस्तों अब एज पर बुक्स नॉलेज तो हर कोई दे सकता है आपको, लेकिन अकाउंट का प्रैक्टिकल नॉलेज आपको वही बंदा दे सकता है जिसको खुद को अकाउंट्स का नॉलेज हो, यानी कि वो खुद एज ए अकाउंटिंग की प्रैक्टिकल अकाउंटिंग किसी कंपनी में मेंटेन करता हो, चाहे पार्टली कर रहा हो चाहे फुल टाइम कर रहा हो, वो कोई मैटर नहीं रखता। अब कई ये ट्यूटर ये भी बोल देते हैं मैंने तो एम कॉम किया है, लेकिन एम कॉम करना एक अलग मैटर है, लेकिन रियल प्रैक्टिकल अकाउंटिंग मेंटेन करना एक अलग बात है। दोस्तों प्रैक्टिकली नॉलेज के आगे बुक्स का नॉलेज है वो बहुत छोटा होता है। तो दोस्तों जब भी आप किसी इंस्टीट्यूट में एडमिशन लो तो इस बात का जरूर वेरीफाई कर लेना भी जिस ट्यूटर से आप सीख रहे हो उनको खुद को प्रैक्टिकली नॉलेज कितना है, यानी कि कितने सालों का उनको अकाउंट्स मेंटेन करने का एक्सपीरियंस है। क्योंकि दोस्तों आपको अगर आप परफेक्ट अकाउंटेंट बनना चाहते हो तो अपने दिमाग में से टैली सॉफ्टवेयर सीखना या बीजी सॉफ्टवेयर सीखना, अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर सीखना अपने माइंड से निकाल दो आप। आपको सबसे पहले अकाउंट्स के बेसिक फंडामेंटल आपको पता होने चाहिए, क्योंकि जब तक आपको अकाउंट्स का बेसिक नॉलेज नहीं होगा भी अकाउंट्स के जैसे गोल्डन रूल हो गए, पर्सनल अकाउंट क्या होता है, रियल अकाउंट क्या होता है, नॉमिनल अकाउंट क्या होता है, अगर आपको अकाउंट्स के बारे में अच्छी तरीके से जानकारी नहीं है तो आप सॉफ्टवेयर चाहे जो मर्जी सीख लेना, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अकाउंट का बेस आपका जीरो ही रहेगा। अब जैसे कि आप अकाउंटिंग में कोई सॉफ्टवेयर सीख लियो, मान लीजिए जैसे कि आपको ये टैली ई आर पी नाइन सिखाया जा रहा है, अब आपको ये बोल दिया भी आप अकाउंटिंग वाउचर एंट्री करो, आप एंट्री कर लेते हो, आपको ये सब कुछ पता है भी एफ एट में सेल होता है, एफ नाइन में परचेज होता है, एफ फाइव में रिसिप्ट होता है, ये सब कुछ आपको टैली ऑपरेटर होने के नाते सब कुछ अच्छा नॉलेज है भी एफ ग्यारह में क्या सेटिंग होती है, एफ बारह में हम कॉन्फ़िगरेशन में क्या सेटिंग कर सकते हैं, ये भी आपने बुक्स में से देख के कर लिया। लेकिन जब बात आती है रियल प्रैक्टिकल अकाउंटिंग की, अब जैसे कि आपको ये तो पता है लेकिन परचेज वाउचर होता है, लेकिन अगर आपके सामने इस तरीके की ये ओरिजिनल वाउचर अगर आपके साथ दे दिया जाए तो आपको ये पता नहीं चलेगा भी ये वाउचर है क्या, इस वाउचर को हमें क्या पोस्ट करना चाहिए, ये हमारे लिए पेमेंट वाउचर है या रिसिप्ट वाउचर है या हम सेल करेंगे कि पेमेंट करेंगे, इसके बारे में आपको जीरो नॉलेज है, क्योंकि आपने रियलिटी में इसके साथ प्रैक्टिस करी नहीं है। आपने जो प्रैक्टिस करी है वो एज पर बुक्स करी है, और जो बुक्स नॉलेज हमारा होता है वो हमारे प्रैक्टिकल जो एक्सपीरियंस होता है उसे बहुत ही हटके होता है। तो इसलिए हमें बुक्स नॉलेज न लेने के बजाय हमें प्रैक्टिस चाहिए, ओरिजिनल वाउचर्स के साथ हमें प्रैक्टिस चाहिए, जिससे कि हमारी अकाउंटिंग का जो नॉलेज है वो और ज़्यादा इंक्रीज हो। क्योंकि जब भी आप किसी कंपनी में अकाउंटिंग मेंटेन करने जाओगे, कहीं पे भी जाओगे, तो आपको वहाँ पर कोई टैली या वो नहीं सीखेंगे, बल्कि आपको इस तरीके के वाउचर मिलेंगे। आपको वाउचर को देख के ये पहचान करनी होती है कि इस वाउचर की एंट्री हमें कहाँ करनी चाहिए और इस वाउचर की एंट्री करने से हमारी बुक्स पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, कौन सा लेजर डेबिट होएगा, कौन सा लेजर क्रेडिट होएगा। तो इन बातों का सबसे पहले हमें ज्ञान होना जरूरी है। जब तक ये ज्ञान नहीं होगा तब तक आप ये अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर जो मर्जी सीख लेना चाहिए, आप टैली सीख लेना चाहिए, बीजी सीख लेना चाहिए, आप टैली सीखते सीखते चाहे दस साल भी लगा देना तो भी आपका अकाउंटिंग बेस है वो जीरो ही रहेगा।
तो दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे भी अकाउंटिंग के गोल्डन रूल को होते क्या हैं, किसे हम गोल्डन अकाउंटिंग जो रूल होते हैं किसे क्या बोलते हैं, डेबिट क्या होता है, क्रेडिट क्या होता है, ये सब के बारे में हम बिल्कुल बेसिक लेवल से आपको सारी चीज़ें प्रैक्टिस के साथ इस टैली सॉफ्टवेयर में एंट्रियाँ करना भी सिखाएंगे। तो दोस्तों अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा हो रहा है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अगर आपको नॉलेजेबल लगी हो तो लाइक ज़रूर कर देना, वीडियो कैसी लगी वो भी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।